नमस्कार, जय माता दी। मैं हूँ आपकी अपनी लाइफ डिजाइनर JYOTISH ACHARaya। 15 october Sunday यानी रविवार का दिन है और आपके राशिफल के साथ हम हाजिर हैं। जिनका आज के दिन बर्थडे है, wish you very very happy birthday. आपके लिए भी एक छोटा सा उपाय है जो हम लेकर के आए हैं, लेकिन आज से शुरू हो गए हैं शारदीय नवरात्रि। घट स्थापना तो आपने कर ली होगी और सही टाइम पर आपने की है। अगर किसी कारण से आप नहीं कर पाए हैं तो हमने मुहूर्त दे रखे हैं कि यानी मुहूर्त में चूक मत कीजिएगा और घट स्थापना मुहूर्त के हिसाब से कीजिएगा। अगर पहला मुहूर्त आप भूल चुके हैं, नहीं कर पाए या किसी कारण से व्यस्त थे, लेकिन दूसरे मुहूर्त में भी तो कर सकते हैं, तो मेरी घट स्थापना की वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि आज माँ के पहले स्वरूप की माँ शैलपुत्री की आराधना की जाएगी और कल की जाएगी माँ ब्रह्मचारिणी की आराधना, यानी माँ दुर्गा का दूसरा स्वरूप है माँ ब्रह्मचारिणी। कल माँ के दूसरे स्वरूप की आराधना की जाएगी। लेकिन अगर आपने घट स्थापना अभी तक नहीं की है तो आप दूसरे मुहूर्त में भी घट स्थापना कर सकते हैं। तो मेरे यूट्यूब चैनल की आप वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा। आपने माँ शैलपुत्री का पूर्ण रूप से आशीर्वाद पाना है और साथ के साथ अगर घर में दरिद्रता है, धन की दिक्कत है, सुखों की दिक्कत है, कोई ना कोई आपके साथ परेशानियां बनी रहती हैं धन से जुड़ी हुई, तो आज आपके लिए एक बहुत महा उपाय है जिससे मां शैलपुत्री प्रसन्न भी हो जाएंगी और आपकी इन सारी समस्याओं को दूर भी कर देंगी। तो आपने ज़रूर देखना है पूरे वीडियो को और एंड तक, क्योंकि उपाय भी हम बताएंगे, वो भी ज़रूर करना है। लेकिन जिनका बर्थडे है वो इंतज़ार कर रहे होंगे काफ़ी समय से, तो आपके लिए कौन सा उपाय है जो आपने ज़रूर करना। 5 वर्ष से छोटी कन्याएं, आपने उन्हें आज के दिन कुछ वस्त्र गिफ्ट में ज़रूर करने हैं और साथ के साथ उनके चरणों को छू करके आशीर्वाद लीजिएगा। देखिए आपका जीवन कितना सफल होता है। बर्थडे भी अच्छा रहेगा और साल भी अच्छा रहेगा, तो इस उपाय को ज़रूर कीजिएगा। अब बात करेंगे आपकी राशियों की। पहली राशि एरीज यानी मेष राशि। नौकरी में परिवर्तन की पूरी पूरी संभावनाएं हैं। वैवाहिक संबंधों में जो तनाव चल रहा था वो ठीक होगा। माँ को आज के दिन आपने 7 पीली चूड़ियाँ यानी 7 बैंगल्स जरूर अर्पित करनी है। शुभ अंक की बात करें वो रहेगा 3। शुभ रंग रहेगा आपके लिए आसमानी। आसमानी रंग का इस्तेमाल आप आज के दिन जरूर कीजिएगा। वृष यानी टॉरस की बात करते हैं, झगड़े से बचिएगा। बीमारी में थोड़ी सी राहत आपको अब मिल सकती है।
माँ को आज के दिन आपने 11 पीली चूड़ियाँ ज़रूर चढ़ानी है, ज़रूर अर्पित करनी है। शुभ अंक की बात करें वो रहेगा 9, शुभ रंग रहेगा आपके लिए सिल्वर। सिल्वर रंग का इस्तेमाल आप आज के दिन कर सकते हैं। मिथुन यानी जेमिनाई की बात करते हैं, संतान प्राप्ति के पूरे पूरे योग हैं। स्वास्थ्य का खास करके ध्यान रखें। माँ को 8 पीली चूड़ियाँ आज के दिन ज़रूर चढ़ाइएगा। शुभ अंक की बात करें वो रहेगा 6, शुभ रंग रहेगा आपके लिए गोल्डन। गोल्डन रंग का इस्तेमाल आप आज के दिन कर सकते हैं। कर्क यानी कैंसेरियन की बात करते हैं, प्रॉपर्टी से जुड़ा हुआ विवाद आज के दिन हो सकता है। धन का लेन देन जरा सावधानी से करें। माँ को आज के दिन 6 हरी चूड़ियाँ जरूर अर्पित कीजिएगा। शुभ अंक की बात करें वो रहेगा 4, शुभ रंग रहेगा आपके लिए क्रीम। क्रीम रंग का इस्तेमाल आप आज के दिन चाहे तो कर सकते हैं। लियो यानी सिंह राशि की बात करते हैं, उच्च पद की प्राप्ति के पूरे पूरे योग हैं। भागीदारी यानी पार्टनरशिप अगर आप कर रहे हैं, करने जा रहे हैं तो आपको लाभ होगा, बेनिफिट होगा। माँ को आज के दिन 10 लाल चूड़ियाँ जरूर अर्पित कर दीजिएगा। शुभ अंक की बात करें वो रहेगा 4, शुभ रंग रहेगा आपके लिए लाल। लाल रंग का इस्तेमाल आप आज के दिन कर सकते हैं। वर्गो यानी कन्या राशि की बात करते हैं, अचानक धन खर्च आज के दिन बढ़ सकता है। धोखे से बचें, सतर्क रहें। माँ को आज के दिन 5 हरी चूड़ियां जरूर अर्पित कर दीजिएगा। शुभ अंक की बात करें वो रहेगा 1, शुभ रंग रहेगा आपके लिए ब्राउन। ब्राउन रंग का इस्तेमाल आप चाहें तो आज के दिन कर सकते हैं। तुला यानी लिब्रा की बात करते हैं, दूसरों की खुशियों से मत जलिएगा, ईमानदारी से हर काम कीजिए, लाभ जरूर होगा। माँ को आज के दिन 6 पीली चूड़ियां जरूर अर्पित कर दीजिएगा। शुभ अंक की बात करें वो रहेगा 4, शुभ रंग रहेगा आपके लिए जामुनी। जामुनी रंग का इस्तेमाल आप आज के दिन जरूर कीजिएगा। वृश्चिक यानी स्कॉर्पियो की बात करते हैं, कर्ज ना लीजिएगा आज के दिन, कर्ज नहीं चुका पाएंगे। बाहर की लड़ाई घर में ना लेकर के आए। माँ को आज के दिन 7 हरी चूड़ियां जरूर अर्पित कर दें। शुभ अंक की बात करें वो रहेगा 8, शुभ रंग रहेगा आपके लिए हरा। हरे रंग का इस्तेमाल आप आज के दिन कर सकते हैं। धनु यानी सेजिटेरियस की बात करते हैं, झूठे इल्जाम से बचने का प्रयास कीजिएगा, फंसने की पूरी पूरी संभावनाएं दिख रही हैं। रात के समय एकांत जगहों पर बिल्कुल ना जाएं और वो भी अनजान व्यक्ति के साथ। माँ को आज के दिन 8 लाल चूड़ियां अवश्य अर्पित करें। शुभ अंक की बात करें वह रहेगा 8, शुभ रंग रहेगा आपके लिए मैरून। मैरून रंग का इस्तेमाल आप चाहें तो आज के दिन कर सकते हैं। मकर यानी कैप्रिकॉन की बात करते हैं, अपने काम दूसरों के ऊपर ना डालें, दूसरों की गलती की सज़ा आपको भुगतनी पड़ सकती है। माँ को आज के दिन ह-, 4 हरी चूड़ियाँ ज़रूर अर्पित कर दें। शुभ अंक की बात करें वो रहेगा 5, शुभ रंग रहेगा आपके लिए क्रीम। क्रीम रंग का इस्तेमाल आप चाहें तो आज के दिन कर सकते हैं।
कुंभ राशि की बात करते हैं, एक्वेरियस की बात करते हैं। माता पिता से झूठ ना बोलें। आज इन्वेस्टमेंट अगर करने जा रहे हैं तो कर सकते हैं। माँ को तेरह लाल चूड़ियाँ आज के दिन ज़रूर अर्पित करें। शुभ अंक की बात करें वो रहेगा दो, शुभ रंग रहेगा आपके लिए नीला। नीले रंग का इस्तेमाल आप चाहें तो आज के दिन कर सकते हैं। आखिरी राशि है मीन राशि यानी पाइसियन। अधिक गुस्सा आप ही का नुकसान कर सकता है। ज़्यादा महत्वाकांक्षी ना बने। माँ को आज के दिन नौ पीली चूड़ियाँ ज़रूर अर्पित करें। शुभ अंक की बात करें वो रहेगा छः, शुभ रंग रहेगा आपके लिए पीला। पीले रंग का इस्तेमाल आप आज के दिन कर सकते हैं। आज की जाएगी माँ के पहले स्वरूप की पूजा यानी माँ शैलपुत्री की पूजा, और कल की जाएगी माँ के दूसरे स्वरूप की पूजा यानी माँ ब्रह्मचारिणी की पूजा। घट स्थापना अगर आप नहीं कर पाए हैं किसी कारण से सुबह, तो आप दूसरे मुहूर्त में कर लीजिए। मेरे यूट्यूब चैनल के वीडियो को ज़रूर देख लीजिए, उसमें घट स्थापना का पूरा समय है और वो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। अब आती है कि मां शैलपुत्री का पूर्ण आशीर्वाद कैसे लें आप। घर में अगर दरिद्रता है, दरिद्रता का नाश कैसे हो, धन की कमी है, परेशान है, तो आपको माँ देगी वरदान। उपाय क्या करना है, पांच केले लीजिएगा और उसे मंदिर में जाकर के माँ दुर्गा के समक्ष रख दीजिएगा। साथ में एक लाल चुनरी उन्हें अर्पित कर दीजिएगा। ये उपाय आज ही के दिन किसी भी समय रात्रि तक भी कर सकते हैं। तो यानी आपको ये बाउंड नहीं है कि इसी समय इस उपाय को करना है। इस उपाय को कीजिए और माँ का पूर्ण आशीर्वाद लीजिए और अपने जीवन की हर समस्याओं को दूर कीजिएगा। सो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ज़रूर पहुंचाइएगा। हर सुबह छः बजे हम राशिफल के साथ हाजिर होते हैं और हर दिन राशिफल में हम ये जब बताएंगे कि माता रानी को आपने क्या चीज़ें ज़रूर अर्पित करनी है और कौन सी समस्या का समाधान इस नवरात्रि आपका निकल सकता है। सो वीडियो को ज़रूर देखिए, शेयर भी कीजिएगा। हर सुबह छः बजे राशिफल के साथ हम हाजिर होते हैं। कल फिर आप ही के राशिफल के साथ हाजिर होंगे। तब तक के लिए नमस्कार, जय माता दी।